Brought to you by My11 Circle. Win first prize 1 crore every day. Download the app now.
स्वागत है आपका स्पोर्ट्स तक पर। जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था, हम रोज आपके लिए commonwealth games की कवरेज लेकर आएंगे। हमारे साथी नितिन श्रीवास्तव बर्मिंघम से आपको लाइव अपडेट्स दे ही रहे हैं हर इवेंट की। हर इवेंट वो कवर कर रहे हैं आपके लिए और आपको सारी लाइव इवेंट्स दे रहे हैं। उनके अलावा आप भी जानना चाह रहे होंगे कि क्या शेड्यूल है commonwealth games का। आज Day 4 है commonwealth games का, कल Day 3 पर भारत 2 गोल्ड लेके आया था और अब Day 4 पर भी भारत के बहुत सारे इवेंट्स हैं और भारत के कई मेडल्स आने की उम्मीद है। स्पेशली अगर गोल्ड आता है तो इससे अच्छी बात तो क्या ही हो सकती है। तो आइए जानते हैं commonwealth games का चौथे दिन का क्या है भारत का शेड्यूल। बात करें वेट लिफ्टिंग की तो भारत के सारे मेडल वेट लिफ्टिंग में ही आए हैं। टोटल 6 मेडल भारत ने इस commonwealth games में जीते हैं अब तक, जिसमें से 3 गोल्ड मेडल है, 2 सिल्वर मेडल है और 1 ब्रॉन्ज मेडल है। आज भी भारत का मुकाबला वेट लिफ्टिंग में पुरुष 81 केजी यानी कि मेंस 81 केजी की बात की जाए तो अजय सिंह का मैच है दोपहर 2 बजे से। ये भारत के समय अनुसार है, बर्मिंघम टाइम भारत से क्योंकि पीछे है। इसके बाद अगर आप जूडो की बात करें तो पुरुष 66 किलो एलिमिनेशन अंतिम 16, 66 केजी में एलिमिनेशन राउंड है जो कि राउंड ऑफ 16 भी है। जसलीन सिंह सैनी जिसमें हिस्सा लेंगे, वो मुकाबला आपका 2:30 बजे से शुरू होगा भारत के समय अनुसार। उसके बाद अगर आप जूडो में एक और मुकाबले की बात करें तो 60 केजी एलिमिनेशन राउंड ऑफ 16 में विजय कुमार यादव का भी मैच है और उनका मुकाबला भी 2:30 बजे से शुरू होगा। इसके अलावा जूडो में महिलाओं की बात करें तो हमारी महिलाओं का मैच भी है। महिलाओं का 48 केजी क्वार्टर फाइनल सुशीला देवी जिसमें पार्ट लेने वाली है, वो भी 2:30 बजे से शुरू होगा। राउंड ऑफ 16 57 केजी एलिमिनेशन राउंड की बात करें तो जिसमें सुचिका टी हिस्सा लेंगी, वो मुकाबला भी 2:30 बजे से शुरू है। यानी कि वेट लिफ्टिंग के अलावा आपको जूडो के मुकाबले भी वेट लिफ्टिंग 2 बजे से शुरू होगा और जूडो के मुकाबले सारे 2:30 बजे से शुरू होंगे भारत के एथलीट्स के। इसके अलावा स्विमिंग की बात की जाए तो पुरुष मेंस 100 मीटर बटरफ्लाई हीट 6 में साजन प्रकाश हिस्सा लेंगे, जो तकरीबन भारत के समय अनुसार तीन बजकर इक्यावन मिनट पर शुरू होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, स्क्वॉश की बात करते हैं। महिला एकल प्लेट क्वार्टर फाइनल में सुनयना कुरुविल हिस्सा लेंगी, जिनका मुकाबला 4:30 बजे से शुरू होगा, जिनसे भी उम्मीद होगी कि स्क्वॉश में भारत का परफॉर्मेंस अभी तक इतना अच्छा नहीं रहा है ऐतिहासिक तौर पर, लेकिन इस बार स्क्वॉश टीम से भी बड़ी उम्मीदें की जा रही है। उसके बाद बॉक्सिंग की बात करें तो 48 से 51 केजी में आज राउंड ऑफ 16 में अमित पंघाल का मुकाबला है, पौने पाँच बजे शुरू होगा वो भारत के समय अनुसार। उसके बाद बॉक्सिंग में 54 केजी से 57 केजी में राउंड ऑफ 16 में हुसामुद्दीन मोहम्मद का मुकाबला शाम 6 बजे शुरू होगा। आज आपको स्पोर्ट्स तक पे सारी अपडेट्स मिल ही रही है। अगर कोई मेडल आता है या कोई पोटेंशियल मेडल के चांसेस होते हैं तो हम आपको लगातार उस पर अपडेट्स दे रहे हैं। स्पोर्ट्स तक ऐप पर भी आप देख सकते हैं, लगातार हमारी ऐप टीम लगातार मेहनत कर रही है commonwealth games को कवर करने के लिए। टोटल आपको शेड्यूल से लेकर हर एक चीज़ ऐप पर बताई जा रही है, साथ में आपको यूट्यूब पर भी कवरेज दी जा रही है, बर्मिंघम से भी आपको कवरेज दी जा रही है हमारे साथी नितिन श्रीवास्तव द्वारा। इसके बाद अगर आप साइकिलिंग की बात करें तो महिला किरण पहला दौर में त्रिशा पॉल, शशिकला आगाशे और मयूर लूटे के, मयूरी लूटे के भी साढ़े छह बजे मुकाबले शुरू होंगे। उसके बाद पुरुष 60 kilo kilometre points race qualifying में नमन कपिल, वी केंगलगुट्टी, दिनेश कुमार और विश्वजीत के मुकाबले तकरीबन छह बजकर बावन मिनट से शुरू होंगे। हॉकी हॉकी टीम का भी मैच है कल। हॉकी, मेंस हॉकी ने बहुत धमाकेदार परफॉर्मेंस दी थी घाना के अगेंस्ट, 11-0 से घाना के अगेंस्ट जीत दर्ज की थी, जो कि भारत की कॉमनवेल्थ इतिहास की सबसे बड़ी जीत भी है हॉकी के मामले में। आज उनका मुकाबला होगा इंग्लैंड से, जो कि तगड़ी टीम है और भारत के हौसले तो बुलंद होंगे ही घाना की जीत के बाद। उम्मीद है हॉकी टीम आज फिर से एक और वैसी दमदार परफॉर्मेंस देगी। इसके अलावा महिलाओं की सौ की, माफ कीजिएगा, इसके अलावा महिलाओं की 10 किलोमीटर स्क्रैच रेस फाइनल में मीनाक्षी का राउंड है नौ बजकर सैंतीस मिनट से, तकरीबन नौ बजकर सैंतीस मिनट से भारत के समय अनुसार यह मुकाबला शुरू होगा। मेंस का 100 मीटर टाइम ट्रायल फाइनल भी है, जिसमें रोनाल्डो एल्ड और डेविड बेकम हिस्सा लेंगे, वो भी नौ बजकर सैंतीस मिनट से शुरू होगा। महिला 61 केजी की बात की जाए तो हरजिंदर कौर का मुकाबला रात के 11 बजे शुरू होगा। इसके अलावा टेबल टेनिस की बात की जाए, जिसमें भारत की हमेशा से उम्मीद रहती है और आज तो बड़ा मैच भी है क्योंकि पुरुष टीम अपना सेमीफाइनल खेलने वाली है साढ़े ग्यारह बजे। तो अगर सेमीफाइनल पुरुष टीम जीतती है तो गोल्ड या कह लीजिए मेडल की तरफ एक और कदम बढ़ा लेगी। बॉक्सिंग की बात की जाए तो 75 से 80 किलो कैटेगरी में आशीष कुमार का मुकाबला है, जो कि रात एक बजे शुरू होगा, यानी भारत के समय अनुसार वो डेट बदल चुकी होगी, 2 अगस्त की डेट लग चुकी होगी और रात को एक बजे मैच शुरू होगा आशीष का 75 से 80 केजी बॉक्सिंग का। इसके अलावा लॉन्ग बॉल की बात की जाए तो महिलाओं का सेमीफाइनल भी है रात को एक बजे, यानी कि भारत की डेट 2 अगस्त होगी रात के एक बजे। आप लॉन्ग बॉल का सेमीफाइनल भी देख सकते हैं वुमेन्स का। तो हमने आपको आज सारा शेड्यूल बताया क्या है Indian athletes का Commonwealth Games में। हमारी ऐप टीम लगातार कवरेज दे रही है, आप देख सकते हैं मैंने स्पोर्ट्स तक ऐप पर ही देखकर आपको पूरा शेड्यूल बताया और आज भी कल की तरह पोटेंशियल मेडल्स आने के बहुत चांसेस है। Indian athletes अब तक बहुत अच्छा करते आए हैं। तीन दिन में भारत के नाम छह मेडल हो चुके हैं, जिसमें तीन गोल्ड भी शामिल है और भारत उम्मीद करेगा आज भी भारत के बहुत सारे मेडल आए और हमें एक खुशखबरी मिले। फिलहाल अलविदा लेने का समय आ गया है। अगर आपने अभी तक स्पोर्ट्स तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज जाके डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि आप देख सकते हैं cricket के अलावा Commonwealth Games, फुटबॉल, टेनिस, सारे तमाम खेलों की अपडेट्स हमें स्पोर्ट्स तक ऐप पे देखने मिल रही है। इसके अलावा अगर आप YouTube चैनल को हमारे एंजॉय कर रहे हैं तो आप बेल आइकन भी क्लिक कर सकते हैं, जिससे सारी नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेगी। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.
मेरे साथ जुड़िए मनाने के लिए cricket का सबसे बड़ा त्योहार। मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।